नमस्कार, आप सभी का बेहद स्वागत है C I E T N C R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। सामाजिक विज्ञान के आज के इस कार्यक्रम में कक्षा 9 के सभी छात्रों के लिए हम लेकर आए हैं Electoral Politics, जिसे हम हिंदी में समझते हैं चुनावी राजनीति। अब चुनावी राजनीति से हम क्या समझते हैं, इस पाठ में हम क्या सीखने क्या समझने वाले हैं, इसकी जानकारी देंगी हमारी आज की मेहमान आप सभी को। अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो हम तक ज़रूर पहुंचाइए अपने सवाल। नंबर है 8800440559। आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। अगर आप हमें इस वक्त लाइव देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर, तो भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं ईमेल आईडी के माध्यम से। ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. आइए आपका परिचय करवाएंगे हमारी आज की मेहमान से। हमारे साथ हैं डॉक्टर सविता सागर। स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार सभी का। आज के इस सेशन में हम क्लास नाइन्थ के चुनावी राजनीति विषय पर चर्चा करेंगे और आशा करेंगे इस सेशन में जो भी हम इस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं वो आप सभी बच्चों को समझ में आएगा। तो चुनाव, चुनावी राजनीति क्या है, इस, इसके विभिन्न पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे। वोटर्स कौन होते हैं, मतदाता क्या होते हैं। जैसा कि हमने देखा है कि अभी हाल ही में देश में भी कुछ राज कुछ विधानसभाओं के चुनाव हुए हैं और हम मीडिया में अधिकतर देखते आए हैं कि किस तरीके से चुनावी माहौल क्रिएट हुआ है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो भी शब्दावली होती है, चुनावी शब्दावली होती है, वो क्या है। और कई बार हम कंफ्यूज भी होते हैं कि ये क्या टर्म्स यूज हो रहे हैं, तो उसी से संबंधित आज हम चर्चा करने जाएंगे।
बिल्कुल मैम, तो क्या हम इस बातचीत को शुरू करें?
हाँ जी बिल्कुल। चुनावी राजनीति क्या है? चुनावी राजनीति Electoral Politics, जिसका संबंध राजनीति से होता है, कनेक्शन विद पॉलिटिक्स, इसका संबंध राजनीति से होता है। और राजनीति में किन किन लोगों को हम देखते हैं, नेता हैं, और हम चुनाव medium of choosing and changing our representative, चुनाव एक माध्यम है जिससे हम किसी भी आ, देश में आ, सरकार को बदल सकते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव चुन सकते हैं। और लोकतंत्र में आ, अगर हम देखें तो चुनाव की बहुत ही महत्ता है। कम से कम सौ से अधिक देशों में जो चुनाव की जो प्रणाली है लोकतंत्र में, रिप्रेजेंटेटिव के माध्यम से हम अपने नेताओं को चुनते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से जो राजनीति है चुनाव के ज़रिए इवॉल्व भी होती रही है। तो इसमें हम जो चुनावी राजनीति है उसके अंदर हम देखना चाहेंगे कि फॉर्मिंग गवर्नमेंट, जो जनता है वो अपनी सरकार को चुनती है और सरकार को चुनने के लिए उसे किसी न किसी माध्यम की ज़रूरत होती है और जो माध्यम है वो चुनाव है। और चुनाव भी कई तरीके से होते हैं। हम देखते हैं कि चुनाव अगर लोकतंत्र की बात कही जाए तो हम क्यों रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, क्यों हम जनप्रतिनिधियों को चुनते हैं? क्योंकि चुनने के लिए जब हम आ, आ, किसी नेताओं को या किसी अपने उम्मीदवार को चुनते हैं तो उसके लिए हमें कोई ना कोई ऑप्शन चाहिए होता है और लोकतंत्र में ऑप्शन की बहुत ही वैल्यू होती है, कीमत होती है। तो ऑप्शन को चुनने के लिए हमें आ, देखना होता है कि राजनीति में राजनीति में किस तरीके से चुनाव को हम एक माध्यम के रूप में देखते हैं। तो जो चुनाव है वो basically the mechanism by which people can choose their representative at regular interval and change them is called an election.
जी।
तो जो जो भी जनता है वो चुनती है representative at a regular interval, निरंतर अंतराल पर, जिसके माध्यम से वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनती है उसी को हम चुनाव कहते हैं।
जी, तो अगर हम लोकतंत्र की बात करें तो लोकतंत्र में चुनाव की आवश्यकता क्यों होती है? एक प्रतिनिधि चुनने की आवश्यकता क्यों होती है?
लोकतंत्र में प्रतिनिधि चुनने की आवश्यकता इसीलिए होती है क्योंकि लोकतंत्र का अर्थ ही जनता का शासन है। तो जनता किस माध्यम से शासन करेगी उसके लिए कोई ना कोई माध्यम तो होना ही चाहिए।
जी।
और लोकतांत्रिक आधार क्या होगा हमारे चुनाव का, हम कैसे बोल सकते हैं कि कोई चुनाव लोकतांत्रिक है या नहीं है? क्योंकि हमने देखा है कि कई देश ऐसे हैं जहाँ पर लोकतंत्र लोकतांत्रिक तरीके से चुनाव हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसका एग्जाम्पल अगर देखें हम चाइना की बात करें तो चाइना में लोकतांत्रिक तरीके से चुनाव हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो उसके कुछ आधार हैं जिसको हम इस स्लाइड पर देखेंगे। What makes an election democratic, minimum condition of democratic election, कि इलेक्शन की क्या मिनिमम कंडीशन होती है जिसके आ, जि, जिसके आधार पर हम ये मान सकते हैं कि कोई भी चुनाव लोकतांत्रिक है या नहीं है। Equal vote, one person one vote, तो इसका एक मेन यही है कि वोट्स इक्वल होना चाहिए, सभी के लिए इक्वल होना चाहिए। और हमारे देश में अगर देखा जाए तो वयस्क मताधिकार है जिसके अंदर वन पर्सन वन वोट की जो कीमत होती है वोट की वो वन पर्सन वन वोट होना चाहिए। एक व्यक्ति का जो वोट का मूल्य है वो एक ही होना चाहिए। Regular election every five years, जैसे कि हमारे देश में हर पाँच साल में चुनाव होता है, तो ये एक लोकतांत्रिक आधार है चुनाव का कि वो समय समय पर होता रहे, ऐसा नहीं कि वो एक बार हुआ है और फिर सालों सालों तक नहीं हुआ हो। दूस तीसरा, preferred candidate to be elected. और लोकतांत्रिक चुनाव हम तभी कह सकते हैं जब हमारे द्वारा चुनाव हुआ।
आ, हमारे द्वारा प्रेफर्ड व्यक्ति ही नेता बने या उसी की ही विजय हो। फ्री एंड फेयर इलेक्शन, लोकतांत्रिक आधार जो है वो एक है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। हम किसी दबाव में, किसी भी लालच में या किसी पार्टी के कहने पर हम वोट ना करें, बल्कि वोट हम अपने विवेक से करें कि हमारा विवेक क्या बोलता है, क्या कहता है कि हम किसे वोट करना चाहते हैं। फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी होना ज़रूरी है। इसके लिए लोकतांत्रिक देश में कोई संस्था भी होना ज़रूरी है जो ये देखे कि election free and fair manner में हो रहा है या नहीं हो रहा है। और इस मिनिमम कंडीशन ऑफ डेमोक्रेसी से हम देख सकते हैं कि कोई भी चुनाव लोकतांत्रिक है या नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड पर हम चलते हैं, मेरिट्स ऑफ पॉलिटिकल कंपटीशन। अब जब हम चुनाव के जो मिनिमम लोकतांत्रिक आधार को जब हम देख रहे हैं तो उसके बाद पॉलिटिकल कंपटीशन, राजनीतिक प्रतियोगिता या प्रतिद्वंदता। ये प्रतियोगिता क्या होती है, कंपटीशन क्या होता है, कंपटीशन क्यों ज़रूरी होता है। जैसे कि बच्चे भी इससे कनेक्ट कर पाएंगे कि अगर कंपटीशन ना हो तो हमारा किसी भी चीज़ को काम करने का जो मन है वो नहीं होता। कंपटीशन वो हमें प्रेरित करता है किसी गोल को अचीव करने के लिए। ऐसे ही अगर हम चुनावी जब प्रतियोगिता की बात करते हैं तो इसमें इसके आ, कई मेरिट्स हैं, इसीलिए कंपटीशन होता है। और ख़ासकर लोकतांत्रिक देशों में कंपटीशन होना ज़रूरी है, जो हमें एक चॉइस प्रदान करता है कि अगर मार्केट में, मार्केट का एग्जांपल ले तो मार्केट में बहुत सारी चॉइसेस होती हैं, बहुत सारे विकल्प होते हैं और हमें जो उचित लगता है हम उसको फॉलो करते हैं। जब विकल्प ही नहीं होगा तो कंपटीशन का कोई मतलब नहीं है कि रेस में एक ही घोड़ा है और वही फिर रेस को विन करेगा। अगर रेस में कई सारे हमारे कैंडिडेट्स हैं तो उनमें से हमारे पास चॉइसेस होती है कि हमें किसे अपना नेता चुनना है। तो इधर हम देखते हैं कि मेरिट्स ऑफ पॉलिटिकल कंपटीशन क्या है कि regular electoral competition provides incentive to political parties and leader. वो राजनीतिक पार्टियों को, नेताओं को एक इंसेंटिव प्रदान करता है कि अगर वो चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करते हैं, अपने वादों से, अपने प्रोमिसेस से जनता को वो प्रेरित कर पाते हैं या उनको मना पाते हैं तो उनके जीतने की संभावना होती है। और जीतने के बाद अगर वो उस पर खरे उतरते तो अगले चुनाव में भी वो दोबारा से सरकार में आ जाते हैं। लेकिन अगर चुनावी प्रतिस्पर्धा में वो पीछे रह जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि वो किस तरीके से उनको हार का सामना भी करना पड़ता है। It gives many choices option to people choose their representative. जब कंपटीशन होता है तो आपके पास ऑप्शंस भी बहुत होते हैं, ऑप्शंस होते हैं तो आपके पास आ, ये आ, ये समझने का मौका मिलता है कि आपको किस व्यक्ति को चुनना है, कौन आपके एरिया के लिए और आपकी जो इच्छा है, जो आपकी एक्सपेक्टेशंस है सरकार से, कौन पूरी कर सकता है। It benefits citizens, citizen भी इससे बेनिफिट्स होते हैं कि उनको पता चलता है कि कौन पर्टिकुलर पार्टी जो है वो उनके फेवर में है, जो कौन नहीं है, उसको वोट देना है या नहीं, किसको वोट देना है। तो ये सब डिसाइड करता है अगर पॉलिटिकल कंपटीशन हो। It promotes inclusive democracy. Inclusive democracy का मतलब होता है कि समावेशी लोकतंत्र, जिसके अंदर सभी वर्ग के, जाति के, समुदाय के लोग भाग लेते हैं। तो अगर कंपटीशन नहीं होगा तो उनको भी मौका नहीं मिलेगा कि वो किस तरीके से चुनाव में <clears throat> भाग लें।
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने हमें बताया कि मेरिट्स ऑफ पॉलिटिकल कंपटीशन होते हैं और अगर मल्टीपल चॉइसेस होंगी सभी प्रजा के पास तो उनके पास ऑप्शन होगा इसका कि वो किसे अपना रिप्रेजेंटेटिव चूज कर सकते हैं। ओके।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कार्टून है, मेरे पास योजनाएं हैं, घोषणाएं हैं, वादे हैं, और इसमें जो वोटर्स हैं वो बोल रहे हैं कि मेरे पास वोट है, तो वोट की कितनी वैल्यू है इससे ये पता चलता है कि अपसाइड डाउन इसमें हम देख रहे हैं नेता को, उसके पास सारी चीज़ें स्टिल जो हमारे वोटर्स हैं उनके पास इतना हक है कि वो उस सरकार को भी बदल सकते हैं।
जी। जी। हम्म।
और एक वोट, जैसे कि हमने बात किया कि एक वोट की वैल्यू कितनी होती है, इसको हम जान सकते हैं।
जी।
जैसे कि जर्मनी में आपने सुना होगा आ, नाजी जो नाजी पार्टी के नेता थे हिटलर थे, वो कैसे वो चुने गए।
हम्म। जी।
वो एक पार्टी, एक वोट का ही अंतर था कि वो नाजी पार्टी के मुखिया बने। और आज इसका इतिहास पूरा गवाह है कि उसके बाद क्या कंडीशन रही। तो एक वोट की इतनी वैल्यू है। अगर हम अपने देश में कोई एग्जाम्पल लें तो राजस्थान में 2008 में विधानसभा के चुनाव हुए थे। सीपी जोशी जी जो कि उस वक्त कांग्रेस पार्टी से लड़ रहे थे और कल्याण सिंह जी उनके अपोजिट में थे, दोनों ही सीएम दावेदार रहे थे।
हम्म। जी।
और उसमें क्या हुआ मैम कि एक हम एक वोट से सीपी जी सीपी जोशी वोट वो चुनाव हार गए।
हम्म।
और देखा जाए तो एक वोट इक्कीस हज़ार दो सौ पंद्रह कुछ वोट सीपी जोशी को मिले थे और इक्कीस हज़ार दो सौ सोलह वोट कल्याण सिंह जी को मिले। तो एक मात्र एक वोट ने उनको सीएम पद की जो दावेदारी थी उससे वंचित कर दिया।
हम्म। बिल्कुल।
और ये भी कहा जाता है कि उस टाइम पे उनकी वाइफ और ड्राइवर इन्होंने वोट नहीं दिया था। तो सोचिए अगर वो वोट उस वक्त कर दिए होते तो उस वक्त वो जीत गए होते।
हम्म। तो वो जीत गए होते हैं। हम्म।
तो एक वोट जो हमारे वोट की कीमत होती है वो बहुत ही मूल्यवान होती है, इसलिए हम बोलते हैं कि वोट कीमती होती है, हर एक का वोट वैल्यू रखता है।
जी।
तो नेक्स्ट हम देखेंगे system of election in India.
कि अब भारत की अगर बात करें कि चुनाव होता क्या है, चुनाव के दौरान क्या-क्या चीज़ें होती हैं और चुनाव के प्रकार क्या होते हैं।
जी।
अगर सिंपल भाषा में इसे देखें तो types of election, general election. General election जिसे आम चुनाव बोलते हैं, जो हर पाँच साल में आ, कराए जाते हैं और it is a political event that happens at regular interval where voters choose their representative.
हम्म।
और बाई इलेक्शन, बाई इलेक्शन बोला जाता है उस इलेक्शन को जब उसी जैसे जनरल इलेक्शन हो गए और उसी दौरान अगर मान लीजिए किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कोई सीट वैकेंट हो गई और सीट वैकेंट हो गई उस सीट पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी की सीट को फिल करने के लिए जो इलेक्शन कराए जाते हैं उसको बाई इलेक्शन कहा जाता है। और mid term election, mid term election में आ, ये होता है मध्यावधि चुनाव, जब सरकार तो आ गई चुनाव में लेकिन कई बार ऐसा होता है कि अल्पमत की सरकार होती है, गठबंधन की सरकार होती है और वो किसी कारणवश उसको अपना विश्वास मत नहीं दे पाती है तो मिड टर्म इलेक्शन कराए जाते हैं। तो election that is held when legislature dissolve before, पाँच साल से पहले अगर कोई सरकार आ, अपना विश्वास मत खो देती है तो मिड टर्म इलेक्शन कराए जाते हैं। तो ये थ्री टाइप्स है, general election, by election and mid term election. तो इलेक्शन की अगर बात करें तो इस तरीके के चुनाव, अब अब हम ये देखेंगे कि भारत में हम ये चुनाव को कैसे कराया जाता है, क्या प्रोसेस है उसकी।
जी।
तो आगे हम इसमें बढ़ेंगे इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो चुनाव, चुनावी राजनीति की जब हम बात करते हैं तो आ, हम कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करते हैं जिसके अंदर निर्वाचन क्षेत्र, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं, when country is divided into areas for purpose of election, these are called electoral constituencies. पूरे अब इधर मैप में देखेंगे कि पूरे देश को कई उसमें कलर्स में दिखाया हुआ है, तो हम इसको डिवाइड कर देते हैं क्योंकि चुनाव ज़रूरी नहीं है कि एक साथ पॉसिबल हो, एक क्षेत्र हम नहीं डिसाइड कर सकते क्योंकि हमारे देश की जनसंख्या इतनी है कि हम एक जगह अगर चाहें भी तो नहीं पॉसिबल है, तो हम छोटी छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में उसको बांट देते हैं और थ्री लेवल्स पे बांट देते हैं।
हम्म। जी। जी।
जैसे कि हम देखते हैं कि जो चुनाव है, लोकसभा के चुनाव होते हैं, विधानसभा के चुनाव होते हैं और लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होते हैं।
जी।
और लोकसभा के इलेक्शन के लिए 543 सीटें जो हैं हमने आ, आ, निर्वाचन क्षेत्र हमने डिसाइड किए हुए हैं, जिसके अंदर जब वो किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई मेंबर जीत कर आता है तो उसको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोला जाता है, एमपी बोला जाता है। और वही जब विधानसभा की सीट से कोई जीतता है तो उसको एमएलए कहा जाता है। फॉर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जब होता है, लोकल बॉडीज़ के लिए होता है तो काउंसिलर एंड सरपंच उसको कहा जाता है।
अब निर्वाचन क्षेत्र की तो हमने बात कर ली कि किस तरीके से पूरे देश को अब छोटे-छोटे क्षेत्रों में बांट दिया जाता है चुनाव के पर्पज़ से।
बांट दिया जाता है। जी।
और वाई रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी, अब यहाँ पर हम ये वर्ड आया है कि आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र। आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र क्या होता है? जब हम किसी खास वर्ग समुदाय के लिए कोई सीट आरक्षित कर देते हैं तो उसको आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र कहा जाता है। और आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र में हमने किन को लिया है? एस सी एस टी, जो हमारे पिछड़े वर्ग हैं, पिछड़े समुदाय हैं, जिनको इतिहास में बहुत ही यातनाओं का सामना करना पड़ा है, उनके साथ बहुत वो मेन स्ट्रीम में नहीं आ पाए हैं, तो इस वजह से उनकी सदस्यता सुनिश्चित करने के लिए हमारे देश में ये प्रावधान है कि हम उनके लिए सीटें आरक्षित कर देते हैं। जैसे कि हम एस सी एस टी की सीटें देखें तो हमारी एस सी की जो सीटें हैं वो 84 हैं 543 में से, और एस टी की सीटें वो हमारी 47 हैं।
जी। हम्म।
तो इस तरीके से हम डिवाइड कर देते हैं। और आरक्षित अब भी तो आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट में नारी शक्ति वंदन करके बिल भी आया, जिसमें हम महिलाओं की भागीदारी की भी बात कर रहे हैं, महिलाओं के लिए भी उसकी पार्टिसिपेशन की बात कर रहे हैं कि 50% उनका पार्टिसिपेशन हमारी संसद में होना चाहिए। तो अगर उसका देखा जाए तो हम उसको फिफ्टी परसेंट आरक्षण की बात कर रहे हैं, सॉरी फिफ्टी थर्टी थ्री परसेंट की, थर्टी थ्री परसेंट की बात कर रहे हैं।
थर्टी थ्री परसेंट
तो थर्टी थ्री परसेंट अगर महिलाएँ उधर अपनी भागीदारी निभाएंगी तो उनका रिप्रेजेंटेशन होगा, वो आ, सभी महिलाओं की जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो उनकी आवाज़ है, वो संसद तक पहुंचेगी। तो इस जो रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी, इसीलिए supporting voice of weaker and deprived section, तो ये एक वॉइस है, सपोर्टिंग वॉइस है जो हमारे वीकर और डिप्राइव्ड सेक्शन के लिए, not having required resources, education and contacts, और उनके लिए जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हमने बोल तो दिया कि कंपटीशन होगा और साथ के साथ इनके रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी भी बोल दिया है, लेकिन हो सकता है कि उनके पास रिसोर्सेज ना हो, एजुकेशन ना हो, तो ऐसी सिचुएशन में यही आरक्षित जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उनके ज़रिए वो संसद में पहुंच पाते हैं। अभी हम देखते हैं वोटर लिस्ट। चुनाव का एक महत्वपूर्ण पहलू है कि वोटर लिस्ट, कि voter list prepare before the election, each vote has equal value. तो ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, वोट से पहले, चुनाव से पहले एक वोटर वोटर लिस्ट जारी होती है, इलेक्टोरल रोल जिसको बोला जाता है, जिसके अंदर सभी मतदाताओं के नाम लिस्ट में होते हैं और ये लिस्ट हर चुनाव में, चुनाव से पहले रिवाइज्ड होती है, ताकि कोई व्यक्ति अगर मान लीजिए उसकी मृत्यु हो गई तो उसको उस लिस्ट से हटा दिया जाता है और जो नए वोटर्स आ रहे हैं, यंग वोटर्स हैं, उनको इसमें शामिल किया जाता है।
और जब ये वोटर लिस्ट इसमें आप देख सकते हैं, इसी वोटर लिस्ट के आधार पर आ, हमारे वोटर्स को एपिक कार्ड मिलता है।
जी।
ये पहचान पत्र होता है उनका, भारतीय निर्वाचन आयोग इसको जारी करवाता है और इसके ज़रिए वो स्टेशन, पोलिंग स्टेशन में जाते हैं, पोलिंग बूथ पर जाते हैं और अपना वोट देते हैं। और ये इलेक्टोरल फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड कहा जाता है। और यह एक मेन, इसको हम मेन तो नहीं बोल सकते कि ये मेन आईडी है, इसके साथ साथ हम आधार कार्ड, अन्य कार्ड भी अपन दिखाकर वोट डाल सकते हैं।
जी।
नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट, हमने वोटर्स की बात कर ली कि कौन वोट दे सकता है और वोटर लिस्ट में कैसे नाम आ सकता है।
हम्म।
अब क्या सभी वोटर्स क्या कैंडिडेट हो सकते हैं, क्या प्रत्याशी हो सकते हैं, उम्मीदवार हो सकते हैं? तो मिनिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स, जैसे कि वोटर्स किसी कोई भी मतदाता कब मतदाता कहलाएगा, जब वो एटीन ईयर्स और अबव का हो जाएगा तो वो आ, मतदाता कहलाता है। लेकिन कोई भी मतदाता, कोई भी वोटर्स कैंडिडेट के पद के लिए नहीं खड़ा हो सकता कि जब तक वो 25 साल उसके मिनिमम ना हो। सिटीज़न ऑफ इंडिया होना चाहिए, नो बैंकरप्ट, मेंटली साउंड। और मेंटली साउंड हम देखते हैं कि उसका थोड़ा स्टेबिलिटी होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए, मेंटली साउंड होना चाहिए, तभी वो किसी कैंडिडेट पद के लिए चुनाव आगे लड़ सकता है। अब इसका एक महत्वपूर्ण पहलू है इलेक्शन कैंपेन। चुनावी प्रतियोगिता, चुनावी राजनीति का मेन आधार है कैंपेन। जब तक कैंपेन आप नहीं करेंगे तब तक जनता को आपकी बात, आपकी पॉलिसीज़ का पता नहीं चलेगा। और जो इलेक्शन कैंपेन है, आप इधर देखेंगे रैलीज, रोड शोज़, रैलीज के रूप में किया जा सकता है, रोड शोज़ के रूप में किया जा सकता है, एड्रेसिंग इलेक्शन मीटिंग्स और इलेक्शन सभाओं को एड्रेस करना। आपने देखा होगा जब भी इलेक्शन का माहौल होता है, चुनाव का माहौल होता है, तो जनता के पास प्रत्याशी जाते हैं, उम्मीदवार जाते हैं और उनसे वोट मांगते हैं और अपनी पॉलिसीज़ उनको बताते हैं। मीडिया कवरेज, मीडिया में आए दिन बहस चलती रहती हैं जहाँ पर वो एक दूसरे की पॉलिसीज़ का आ, एक दूसरे की पॉलिसीज़ के बारे में बताते हैं, उनको क्रिटिसाइज़ भी करते हैं और अपने अपने योजनाओं के पक्ष में तर्क देते हैं। Debates, manifesto, popular slogans.
जी।
Popular slogans का भी बहुत ही चुनावी राजनीति में हम देखते हैं महत्ता है कि कई बार स्लोगन से इतना प्रभावित हो जाते हैं कि आ, हम वोट देने की मंशा बना लेते हैं कि हमें किसे वोट देना है, कि उनका मेन मोटिव क्या है। जैसे कि पॉपुलर स्लोगन्स, गरीबी हटाओ, ये नाइनटीन सेवेंटी वन के टाइम पर गरीबी हटाओ का आंदोलन इंदिरा गांधी जी के टाइम में दिया गया था और ये सक्सेसफुल स्लोगन्स है।
हम्म। हम्म। जी।
सेव डेमोक्रेसी 1977 में जनता पार्टी की सरकार द्वारा दिया गया था, जो ये सफल रहे। और आज हम देखें कि जो अभी हाल ही में पांच राज्यों के विधानसभाओं के चुनाव हुए हैं, उसमें जो मोदी जी की गारंटी चली, जिसको कहा जा, कहा जाता है कि शायद वो ये वर्ड इतना प्रभावी रहा कि उन्हें लगा कि जो मोदी जी बोलेंगे या जो आ, उनकी पार्टी बोलेगी वो बिल्कुल ही धरातल पर उतरेगा और आ, सभी लोगों, वर्गों, समुदायों को सपोर्ट करेगा।
सत्य होगा। बिल्कुल।
तो ये चुनावी जो स्लोगन होते हैं, नारे होते हैं, ये भी बहुत ही ज़्यादा प्रभावी होते हैं इन चुनावों में।
जी।
तो कैंपेन होना ज़रूरी है। जैसे कि मार्केट में भी आप देखिए, अगर कोई आ, अपना बिजनेस करना चाहता है तो बिजनेस तो इस्टेब्लिश करता है, अगर वो उसके एडवर्टाइजमेंट ना करे, अगर उसकी कैंपेनिंग ना करे, तो जनता को नहीं पता चल पाता कि वो कहाँ शॉप ओपन हुई है, उसकी क्या क्वालिटीज़ हैं। तो इसमें जो नेता हैं वो हमारे अपने अपने घोषणा पत्र को शेयर करते हैं सबके साथ।
बिल्कुल। तो कैंपेन एक इलेक्शन के लिए बेहद ज़रूरी होता है, ये हमने यहाँ सीखा। मैम बहुत ही छोटा सा एक सवाल हम आपसे पूछना चाहेंगे। अभी जब हम नॉमिनी ऑफ कैंडिडेट के बारे में पूछे थे तो एक पॉइंट था नो बैंकरप्ट, क्या उसका आप मतलब समझा सकती हैं थोड़ा सा जल्दी? हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है।
हाँ, नो बैंकरप्ट की कोई दिवालिया ना हुआ हो, ऐसा ना हुआ हो कि सरकार की तरफ से उसको ये कहा गया है कि भगोड़ा ना हुआ हो, भगोड़ा है, या उसका जो बैंक है उसकी पूरी अकाउंट को सील कर लिया गया है कि किसी कारणवश कोई कोई रिकॉर्ड, क्रिमिनल रिकॉर्ड है या किसी कारणवश उसका बैंकरप्ट हो गया, दिवाला जिसको बोला जाता है, सारी इसकी संपत्ति सील कर दी गई है, ये हम इसको बैंकरप्सी बोलते हैं।
अच्छा। अच्छा, ठीक है। जी, जी। ये अ, ये एक पॉइंट है, अगर कोई भी कैंडिडेट को नॉमिनेट किया जा रहा है तो उनका बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए। मैम बेहद धन्यवाद, Electoral Politics के बारे में हमारे दर्शकों को बहुत सारी जानकारी दी आपने और बहुत ही डिटेल में दी, बच्चों को बहुत ज़्यादा समझ आया और मुझे लगता है पसंद भी आया होगा आज का ये कार्यक्रम। मैम बेहद धन्यवाद एक बार फिर से।
धन्यवाद मैम आपका भी।
धन्यवाद सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए और उम्मीद करते हैं आपको ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। इसी तरह अभी भी हमारे पास बहुत सारे कार्यक्रम हैं आप सभी के लिए। अगला कार्यक्रम जो है वो एक बेहद खास कार्यक्रम है हमारी वेबिनार सीरीज और आपको देखने को मिलेगी NCERT official हमारे यूट्यूब चैनल पर और साथ ही साथ ई विद्या चैनल्स पर भी। तो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपना ध्यान रखिएगा और आशा करते हैं आपका दिन शुभ हो। मैं हूं तन्वी खुराना, मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।